주lets आजकी वीडियो में हम करने वाले हैं प्रे-position besides and accept दोनों ऒये हिंधी शेमें नॉनि謂 हुआ हैं कि सिपकर में कि इस android क्योंतों इस में करने हुआ हैं So let's get to this video पहला है हमारा besides इसका हिंदी मीनिंग क्या निकलेगा sentence में के अलावा के अलावा या के अतरीक्त इसका हिंदी मीनिंग हमारा ये निकलेगा sentence में ऐसे ही accept का हिंदी मीनिंग भी यही होता है इसी कांट सभी बच्चे इसमें confused होते हैं कि जब दोनों का हिंदी मीनिंग सेम है तो इनको हम कैसे यूज करें sentence में यही doubt इस वीडियो में हम clear करने वाले हैं वीडियो में हम सभी concept को clear करेंगी कैसे इनका sentences में यूज होता है कहां कहां इनके मीनिंग में changes आते हैं और हम साथ में practice भी करने वाले हैं ठीक है? आते हैं अपने point पे beside का मीनिंग समझते जब हम यह कहें कि मेरे पास इस चीज के साथ ये चीज भी है उसके लिए हम beside का यूज करेंगी जैसे मैंने कहा मेरे पास marker के अलावा white board भी है यानि marker तो है ही है मेरे पास उसके साथ मेरे पास white board भी है जब ऐसी situation आएगी कि एक चीज के साथ मेरे पास ये भी है तो हम beside का use करेंगे और accept का use तब करेंगे जब किसी एक चीज को छोड़कर मैंने कहा marker को छोड़कर मेरे पास white board है तो जब हम accept use करेंगे तो किसी चीज को छोड़के दूसरी चीज हमारे पास है इस situation में हम accept का use करेंगे देखते हैं कुछ example और अच्छे से समझते हैं और सीखते हैं जैसे मैंने कहा मैं तुम्हें पढ़ाने के अलावा नो क्री भी करती हूँ भी करती हूँ यह हमारे sentence है अब हमें यह देखने हैं कहां हमें beside लगाना है कहां हमें accept लगाना है क्योंकि के अलावा आ गया तो मतलब तो यह हुआ कि beside भी आ सकता हूँ accept भी आ सकता है देखते हैं I मैं तुम्हें पढ़ाने के अलावा क्या करती हूँ नोक्री भी करती हूँ तो I do a job besides teach you तीक है यानि कि पढ़नाने के अलावा मैं जो भी करती हूँ जब यहां हम besides का यूज करेंगे तो इसका हिंदी मेनि निकलेगा के अलावा यानि कि यह तो मैं करती ही करती हूँ पढ़ाती तो हूँ लेकि इसके साथ मैं job भी करती हूँ अगर मैंने यहां accept लिख दिया accept लिखने से इसका meaning change हो जाएगा कैसे होगा I do a job accept teach you यानि कि पढ़ाने को छोड़के तुम्हें पढ़ाने को छोड़के मैं job करती हूँ इसका मतलब जहां भी accept आएगा वहाँ meaning निकलेगा इस चीज को छोड़के यहां तक clear हो सबको beside कहा हूँ जोगा साथ में यह चीज होगी और accept कहा हूँ जोगा छोड़कर अब examples से अच्छे से सीखते हैं और समझते हैं हमारे पहला example है you should study maths also besides science यानि कि science के अलावा तुम्हें maths भी पढ़ना चाहिए के अलावा जब हम के अलावा की बात करेंगे यानि कि science तो पढ़ने पढ़नी है उसके साथ maths भी पढ़ना है तो हम besides का यूज करेंगे अगर मैंने कहा कि science को छोड़कर तुम्हें maths पढ़ना चाहिए तो हम यहाँ accept लगा देंगे ठीक है यानि कि science को छोड़कर तुम्हें maths पढ़ना चाहिए इसको लगाने से ही sentence का जो meaning है वो change हो जाएगा except लगाएंगे तो छोड़कर अगर besides लगाएंगे तो हम के अलावा यानि ये काम तो कर रहे है इसके अलावा ये काम भी हम कर रहे है साथ साथ next example देखते है eat fruits also besides vegetables यानि कि सबजियों के अलावा fruit भी खाओ fruit भी खाना है यानि कि सबजियां तो खाओ ही खाओ उसके साथ fruit भी खाओ अगर यहां मैं accept लगाती हूँ तो सबजियों को छोड़कर fruit खाओ sentence का meaning change हो जाएगा next देखते है I can speak three languages besides English English के अलावा मैं तीन भासाइं बोल सकती हूँ यानि कि English तो मैं बोलते ही बोलती हूँ उसके साथ-साथ मैं तीन भासाइं भी बोल सकती हूँ अगर मैंने यहां लगा दिया accept तो इसका meaning क्या होगा English को छोड़कर मैं तीन languages यानि कि तीन भासाइं बोल सकती हूँ English बोला नहीं जानती मैं यानि उसको छोड़करके जब accept आएगा तो छोड़करके और जब besides आएगा तो के अलावा इसके साथ-साथ ओके नेक्स चलते हैं I can do everything except tell a lie यानि कि जूट बोलने को छोड़कर क्योंकि हमने यहां accept का यूज किया है तो जूट बोलने को छोड़कर मैं सब कुछ कर सकती हूँ क्यानि कि मुझसे जूट नहीं बोला जाता बाकि मैं सब कुछ कर लेती हूँ ठीक है या कर सकती हूँ Next देखते हैं Everyone understand me except you तुम्हें छोड़कर सभी लोग मुझे समझते हैं यानि केवल तुम ही हो जो मुझे नहीं समझते हो बाकि सभी लोग मुझे समझते हैं अगर मैं यहाँ पर besides का यूज करती हूँ तो तुम तो मुझे समझते ही हो बाकि सभी लोग भी मुझे समझते हैं ये हमारा sentence का meaning change हो जाएगा Next देखते हैं I have a lot of words तुम से बात करने को छोड़कर मेरे पास बहुत सारे काम है अगर मैं यहाँ पर besides का use करती हूँ तो इसका meaning होगा तुम से बात करने के अलावा भी मेरे पास बहुत सारे काम है तुम से बात तो मैं करी रही हूँ उसके अलावा भी बहुत सारी काम मैं कर सकती हूँ या करती हूँ ठीक है इस तरीके से हम accept और beside का use sentences में करते हैं और spoken में करते हैं वीडियो आपको अच्छे लगी तो वीडियो को like करना ना भूले साथ ही bell icon को भी प्रेस करें और चैनल को भी subscribe जरूर कर ले अगर आप पहले बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए राधे राधे